Tense की टेंशन को दूर भगाने के लिए और sentences बनाने की गुत्थी को सुलझाने के लिए मैं लेकर आई हूं आपके लिए एक छोटा सा ट्वेल्व डेज का कोर्स, जिसमें आप एक दिन में एक टेंस के सभी तरीके के sentences बनाना सीखेंगे। तो आज है पार्ट वन, जिसमें आप सीखने वाले हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सभी तरीके के sentences. सभी तरीके से मेरा मतलब है पॉजिटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव या फिर नेगेटिव इंटरोगेटिव। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करते हुए सभी टेंसेस पर अपनी पकड़ हासिल कर लेंगे और किसी भी टेंस के किसी भी sentence को आप बोल पाएंगे। बस आपको ये छोटी छोटी वीडियोस देख लेनी है, बारह दिनों की वीडियोस आएंगे जिससे आप टेंस पर महारत हासिल कर लेंगे और टेंस के sentences बनाना आपके लिए चुटकियों का खेल हो जाएगा। एक तरीका बताती हूँ प्रैक्टिस करने का, अगर आप वो फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर पाएंगे। एक बार तो वीडियो को आप पूरा देख लीजिए और सुन लीजिए अच्छे से, उसके बाद दोबारा वीडियो को प्ले कीजिए, रीप्ले कीजिए और क्या करना है आपको कि ऑडियो को म्यूट कर दीजिए और सीन को देखते हुए आप sentences को रिपीट करते जाइए। अगर ऐसा कर लेंगे तो आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी। चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं, let's begin. तो सबसे पहले बात करेंगे सकारात्मक वाक्यों की, मतलब पॉजिटिव sentences की। मैं सुबह छः बजे उठती हूँ। I wake up at six in the morning. वह सुबह सात बजे उठती है। She wakes up at seven in the morning. मैं मंजन करती हूँ। I brush my teeth. वह मंजन करती है। She brushes her teeth. तो बेसिकली आपको यही ध्यान देना है कि किस नाउन या प्रोनाउन के साथ आपको वर्ब में एस या ई एस लगाना है और किसके साथ नहीं। ध्यान दीजिएगा। मैं आठ बजे नहाती हूँ। I take a bath at eight o'clock. वह सुबह जल्दी नहाती है। She takes a bath early in the morning. मैं उसके लिए नाश्ता बनाती हूँ। I cook breakfast for her. वह स्कूल के लिए तैयार होती है। She gets ready for school. Way T V देखते हैं। They watch T V. तो अगर आप ध्यान दें तो आप पाएंगे कि जो भी डेली रूटीन की चीज़ें हैं वो सब हम इसी टेंस में बनाते हैं। वह टीवी देखती है। She watches T V. हम अंग्रेजी पढ़ते हैं। We study English. वह अंग्रेजी पढ़ती है। She studies English. Meera को खेलना पसंद है। Meera likes playing. Meera और रोहन को खेलना पसंद है। Meera and Rohan like playing. मैं सारा दिन काम करती हूँ। I work all day. Meera दिन में दो घंटे काम करती है। Meera works two hours a day. मैं भारत में रहता हूँ। I live in India. वह दिल्ली में रहती है। She lives in Delhi. वे बहुत मेहनत करते हैं। They work very hard. उन्हें फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है। They love to play football. मैं रात दस बजे सो जाता हूँ। I go to bed at ten P M. वह किताबें पढ़ता है। He reads books. वह चाय से ज़्यादा कॉफ़ी पसंद करती है। She prefers coffee to tea.
मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा चाय पसंद है। I prefer tea to coffee. वह रोज दुकान जाता है। He goes to the shop every day. हम इस थिएटर में फिल्में देखते हैं। We watch movies in this theatre. मुझे गाने सुनना बहुत पसंद है। I love to listen to songs. वे हमेशा इस मैदान में क्रिकेट खेलते हैं। They always play cricket in this field. मैं अपने माता पिता और अपने भाई बहनों से प्यार करता हूँ। I love my parents and my siblings. पिताजी हमारी सभी आवश्यकताएं पूरी करते हैं। Father fulfills all our requirements. अब इस sentence की इंग्लिश आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। अब सीखते हैं नकारात्मक वाक्य, मतलब नेगेटिव sentences. मैं रोती नहीं हूँ। I do not cry. वह रोती नहीं है। She does not cry. अब अगर आप ध्यान दें तो आप देखेंगे कि सकारात्मक वाक्यों में हम do does का यूज़ नहीं कर रहे थे, लेकिन जैसे ही नकारात्मक वाक्यों की बात आई तो हम डू और डज का यूज़ कर रहे हैं। तो बस ध्यान दीजिए कि किसके साथ डू और किसके साथ डज का यूज़ हो रहा है। हमें यह पसंद नहीं है। We do not like this. उसे यह पसंद नहीं है। He does not like this. वे पढ़ाई नहीं करते हैं। They do not study. तुम सुनती नहीं हो। You do not listen. यह काटता नहीं है। It does not bite. मुझे ऐसा नहीं लगता। I do not think so. उसे संगीत सुनना पसंद नहीं है। She doesn't like listening to music. मुझे क्रिकेट खेलना पसंद नहीं है। I don't like playing cricket. उसे उनसे बात करना पसंद नहीं है। He doesn't like talking to them. वे उससे बात करना पसंद नहीं करते। They don't like talking to him. मेरी माँ मुझे खेलने की अनुमति नहीं देती। My mother doesn't allow me to play. उसके माता पिता उसे खेलने की अनुमति नहीं देते। His parents don't allow him to play. मुझे झगड़ा करना पसंद नहीं है। I do not like to quarrel. वह सुबह कॉफ़ी नहीं पीती है। She doesn't take coffee in the morning. वह बच्चों से काम नहीं करवाती है। She doesn't make the children do the work. तो एक sentence आपके लिए, इस sentence की इंग्लिश आपको लिखनी है कमेंट सेक्शन में। अब बात करते हैं प्रश्नवाचक वाक्य की, मतलब इंटरोगेटिव sentences. क्या आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं? Do you like my videos? क्या उसे यह पसंद है? Does she like it? तो ध्यान दें कि डू और डज का यूज़ इंटरोगेटिव sentences में भी होता है, लेकिन जैसे ही ऐसे सवाल पूछे जाएं जिसका जवाब यस या नो में आए, ऐसे में हम डू या डज से इनकी शुरुआत करेंगे। क्या उन्हें मेरी परवाह है? Do they care about me? क्या आप क्रिकेट देखना पसंद करते हैं? Do you like to watch cricket? आप क्या करते हैं? What do you do?
वह क्या करता है? What does he do. यहाँ पर आप ध्यान दें, जैसा कि ये sentence था कि आप क्या करते हैं, यहाँ पर जवाब हाँ या ना में नहीं दिया जा सकता। तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आएगा, जैसे कि क्या है तो व्हाट, उसके बाद जो डू या डज का यूज़ करना है उसे। वह क्या करता है? What does he do. तुम देर से क्यों आते हो? Why do you come late. वह देर से क्यों आती है? Why does she come late. वे कहाँ जाते हैं? Where do they go. वह कहाँ जाता है? Where does he go. इसे हम क्या कहते हैं? What do we call it. Meera इसे क्या कहती है? What does Meera call it. वे घर कैसे आते हैं? How do they come home. वह कैसे मैनेज करती है? How does she manage. बिजली कब जाती है? When does the power go off. अब इस एक sentence की इंग्लिश आपको कमेंट सेक्शन में लिख के अपनी प्रैक्टिस करनी है। अब बात करते हैं स्थिति दर्शाने वाले वाक्य। स्थिति दर्शाने वाले वाक्य का मतलब ये हुआ जिसमें स्थिति को दर्शाया जाए, जिसमें कोई क्रिया नहीं है, मतलब कोई एक्शन वर्ब नहीं है। जैसे मैं खुश हूँ, I am happy, ये स्थिति दर्शा रहा है, इसमें कोई भी क्रिया नहीं है। तो ऐसे sentences भी प्रेजेंट इंडेफिनिट की कैटेगरी में आते हैं। तो चलिए करते हैं ऐसे ही और sentences की प्रैक्टिस। वह दुखी है, she is sad. वह सख्त है, he is strict. आप उत्साहित हैं, you are excited. हम चकित हैं, we are amazed. वे उदास हैं, they are gloomy. यह मज़ेदार है, it is funny. मैं एक शिक्षक हूँ, I am a teacher. मैं एक शांतिप्रिय व्यक्ति हूँ, I am a peace loving person. वह एक डॉक्टर है, she is a doctor. वह बहुत प्यारी है, she is very cute. वह एक डाकिया है, he is a postman. वह एक हंसमुख व्यक्ति हैं, he is a cheerful person. आप एक विद्यार्थी हो, you are a student. आप अच्छे हैं, you are good. हम लड़कियां हैं, we are girls. वे लड़के हैं, they are boys. यह एक बिल्ली का बच्चा है, it is a kitten. अब इस एक sentence की इंग्लिश आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बतानी है।
पार्ट वन तो आपने पूरा देख लिया एंड I know कि पार्ट टू में आप ज़रूर आने वाले हैं क्योंकि आप चाहते हैं कि आप अच्छे इंग्लिश बोल पाएँ। तो गाइस फिर मिलूंगी आपसे पार्ट टू में प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के sentences के साथ। चलिए अभी लेती हूँ आपसे विदा, लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया होगा तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। सो बेटर कि आप चैनल को Subscribe करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें तो अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप सबसे पहले मेरी वीडियो को देख पाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से करें। Thanks for watching.